कर दोए में अजय है आदि नियुक्त आपकर उस्क्राइब के ने करते हैं तो एक आज लुड़े गात होगा गात की क्यूब को कहते हैं, पावर कितना है, पावर, स्क्वाइर या क्यूब, पावर होता है, गात बोलते हैं उसको ठीक, तो सार क्या निकला हूँ, दर सुनी दर एक यही ना, जैसे कुवदारन दीजिए, अभी तो गरित पर ही आज ही, एक हजार पेज का गरंत पूरा हो गया, सेटिंग में भी आज है, एक घंटा बाद एक हजार का गरित पर गरंत, एक हजार पिष्ठों का पूरा हो जाएगा, बैदिक मैथेमेटिक्स के 10 पेज की व्याख्या ही, उ इस पेज की व्याख्या एक हजार महां बोलिए, कोई उदारन, सौ गोड़े सूर ने बराबर सूर ने, सौ की घात सूर ने बराबर दीएगा, सौ में सौ से क्या करेंगे, एक कैसे होगा, इतना गुणित होता है, उसको हटा देने एक ही बस्ता है, सौ की घात के स्थान पर यह ऐसे कहना जा रहे माना के ती फूबुजी पावर टू, जो भात सौ क्वड़ु पू हो जाता है, अब एकार है ऑंदेट फूजी पावर जीरो, क्यानी हन्देल इंट्टू जीरो, देक हो यह जीरो, व्यांदेट उन्ट्ही प्राप्त भी आएउन थिए एक उर 2 थी प यह दोनों जो हैं मूल अंक हैं, हमारे शुन्य और एक पर आट-दस ग्रंत होंगे, वाइनरी सिस्टम जिसको अंगरेजी में कहते हैं लेटिन में, उसका हमने नाम रखा द्वयंक पद्धति, शुन्य और एक यहीं न, शुन्य और एक से ही पूरा गनित शास्त्र बनता है, दोनो अनादी अंक हैं, उदारन के लिए, 10-1 is equal to 9, 9-1 is equal to 8, 8-1 is equal to 7, 7-1 is equal to 6, 6-1 is equal to 5, 5-1 is equal to 4, 4-1 is equal to 3, 3-1 is equal to 2, 2-1 is equal to 1, and 1-1 is equal to 0, therefore, 0-1 is equal to 1, तो 0 को एक बनने के लिए भी एक की जुरत परी याने, जीरो को एक जो बनाएंगे उसके लिए भी एक की जुरत परी याने, लेकिन एक से एक कर देंगे, तो 0 या 0 बचेगा या नहीं, इसलिए इसको कहते हैं, कि 0 और एक दोनो अनादी अंक हैं, इसका नाम हमने दिया है, सन्निकट एक का सन्निकट निर्विशेश शून्य है, शून्य का सन्निकट सविशेश एक है, इसलिए ये दोनों के दोनों अनादी अंक हैं, जैसे वेदान्त में प्रकृतियो परमात्मा या प्रकृतियो पुरुस, प्रकृतिम पुरुसंचैवा विद्यनादी वह वपी ये दोनों अनादी हैं, ऐसे शून्य की शक्ति एक है, एक का मौलिक स्वरूप शून्य है, अन्त में जो भी शेश बचेगा, विचार करते करते अन्तिम शेश सून्य है या एक ही बचेगा, इसलिए गहात को लेकर एक की प्राप्ति हो गई उधर, जीरो प्लस जीरो, जीरो मैंना जीरो, जीरो इंटु जीरो, एक दम से जीरो में जीरो भाग देंगे, तो हमने ये भी प्रकृतिया दी है, सब जगा जीरो की प्राप्ति हो गई, और यहां तक की एक को एक सरियन करे पर शुनी की ही प्राप्ति होती है, शुनी को भी शुनी से रिन कर देंगे तो शुनी की ही प्राप्ति होगी, एक का एक नाम क्यों है, शुनी से एक अधिक होने के कारण एक का नाम एक है, दो क्यों कहते हैं, शुनी से दो अधिक होने के कारण, आचा, दो रिन, दो बराबर सुन्य क्यों क्योंकि दो से दूसरे अंक पर पिछे की वर शुन्य है इस प्रकार से शुन्य और एक को मौलिक अंक सिद्ध करने के लिए उदर जो आपने कहा उदर सुन्य बच जाता है इदर गात में एक बच जाता है मौलिक ता का दियो तक यह दोनों अंक इसलिए इगल पुरान में लिखा है एक धंत गरेह जी का नाम है एक धंत एक माने माया धंत माने ब्रह्म ऐसका मलग शून्य और एक दोनों के योग से ही गनित शास्त की प्राप्ती होती है, निर्विशेष एक का नाम है सुनि, सविशेष शुनि का नाम है एक, एक के ही एक दोनों रूप है, गर्वना की दिष्ट्री से प्रथम स्थान किसका है, एक का स्थान की दिष्ट्री से प्रथम स्थान है, शुनि का, दस से ल अंख उपर से नीचे तक पर जाये, क्या होगा, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, ऐसे 10 से 19 तक, ऐसे ही, क्या करेंगे फिर, 20 से 29 तक, 30 से 49 तक, 21 थानापन अंख को उपर से नीचे तक पर हिये तो, 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, यही मौलिक अंख है, लेकिन, 0 का दर्शन सबसे पहले, दस में होता है, दस में, दस जो है, मौलिक अंक नहीं है, क्योंकि दहाई है, इकाई स्थानापर सूने, दहाई स्थानापर एक, तब जाके दस की प्राप्ति होती है, दहाई सैकरा स्थानापन जो संख्या है, वो मौलिक अंकों का, आगे पीछे, दाएं वाएं खेल है, मौल नुरता है कि एक से नौ तक कहीं भी शूनिका दर्शन नहीं होता, और दस लिखने पर सबसे पहले शूनिका दर्शन हो जाता है, पर उन दस जो है, उसमें मौलिक अंक एक है, शूनि अगर मौलिक अंक ना हो, तो अठाथ इकाई स्थाना पर शूनि कैसे आ जाए, एक सो एक कुछ भी लिखें, दहाई लिखते ही, सैक्रा लिखते ही समयना चाहिए कि मौलिक अंक दाएं वाएं सन्हीत हो जाएं, तो दहाई सैक्रादी की स्थिती होती है, इसलिए मानना परेगा कि स्थान की दिष्टी से शूनिय और गर्णा की दिष्टी से एक प्रथम अंक है, य यही विशंगति या यही रहस्य दोनों कह सकते हैं, अक्षर में भी है, अं सबसे पहले कहां दर्शन होगा, ओ, इ, उ, ड, र, र, ड, ड, अ, अ, आ, अ, औ, आउ, औ, आ, छोडदेंगे, इ, जीर्क छोडदेंगे, अ, इ, उ, र, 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 ड, अ, आ, अ, आ, ओ, आ, अ यहां एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नद, यहां दसमें स्थान पर एक के आगे, टिकाई स्थानां पर शुनी का दर्शन होता है फ्राचीन गरित शास्त्र में शुनी के स्थान पर अनुस्वार का ही प्रियोग होता था अब वहां के आओ के ऊपर चर गया तो अनुस्वार यहां एक के बगल में आ गया दाई और तो उसका नाम शुनी हो गया, दस हो गया तो जैसे दस में शुनी हमको दस में स्थान पर दिखाई पड़ता है ऐसे ही अक्षर में, अक्षरामनाय में अनुस्वार हमको कहां दिखाई पड़ता है, दसमें स्थान पर, लेकिन अनुष्वार निर्विशेस है या और निर्विशेस है, रचना की दिष्टी से भी, इसलिए और से पूर्व अनुस्वार है, लेकिन जो निर्विशेस होता है जिसमें कोई भीशेष्ता नहीं होती, वो किसी सविशेष के सहारे ही उसके महत्व को बढ़ा देता है, उसकी गुनवत्ता को बढ़ा देता है, जैसे अनुष्वार के बेना किसी ओ आई, अक्षर की सिध्धी नहीं हो सकती। ऐसे शूनि के बिना एक की भी सिद्धी नहीं हो सकती है फिर भी निर्विशेष जो है सविशेष के समासित होकर ही अपने महत्ता को सिद्ध कर पाता है अब थोरा विचार की जो दस है दस लिखेगे टेन तो 21 स्थानाम पर सूनि दाइश थानाम पर एक अब उल्टा कर दीजिए विकाई स्थानाम पर एक और दाई स्थानाम पर सुनी कर दीजिए क्या चमतकार हुआ एक के बाद में दाई और सुनी लिखा तो दस हुआ न अगर सुनी को हटा लेंगे तो एक एक ही रहेगा सुनी को दाई और कर दिया तो एक की कीमत सुनी ने कितना बढ़ा दिया नो बढ़ा दिया न और जब हम एक के बाद बाई और सुनी रखेंगे उस दस की कीमत को सुनी ने कितना घटा दिया तो घटाने वाला पदार्थ भाव पदार्थ होगा या अभाव जो घटा दे, या वरहा दे, घटा दे या वरहा दे, वो तो भावपदार्थी हो सकता है, इसले शुन्य भावपदार्था है, भावंक है, देकर निर्विशश्था के कारण, जहां समात हो जाती है, हो नो के आगे जितने संख्या है, वो 31 स्थानापन अंक के ही वाएं खेल का खेल है इसलिए बूल अंक स्टोनी से लेकर नौ है यह हमने सिद्ध किया और कोई